नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आपका अपना चैनल ks Education point पर आप लोग का फिर से स्वागत है। तो आज मैं लेकर आया हूँ क्लास नंबर नाइन, यानी कि इसका पिछला जो वीडियो हम लोग अपलोड किए थे मेरे प्यारे साथियों, वो लिख रहे थे, फिर से हम वही लिख रहे हैं बिहार का मध्यकालीन इतिहास। जो पिछला वीडियो में हम लोग पढ़े थे क्लास एट में, अगर वो नहीं देखे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वो भी वीडियो आकर देख जाके देख सकते हैं। तो हम क्लास एट में हम लोग पढ़े थे शिशुनाग वंश, काला वंश, नंद वंश, मौर्य वंश और चंद्रगुप्त मौर्य बिंदुसार के बारे में हम लोग पढ़े थे, जो कि बिहार में इनका क्या क्या उपयोग रहा था और क्या क्या इनका जो है लक्ष्य रहा था। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास नंबर नाइन में कि बिहार में इन्हें अशोक और शुंग वंश का क्या क्या योगदान रहा था और क्या क्या बिहार के लिए किए थे। तो हम लेकर आए हैं आपके लिए one liner step by step प्रश्न, जो कि बिहार पुलिस और बिहार अग्निशामक के साथ साथ हम सड़सठवां BPSC के कोई विद्यार्थी आप लोग तैयार कर रहे होंगे या बिहार दरोगा का तैयारी कर रहे होंगे, तो आपके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो आज क्या होने वाला है। तो चलते हैं पहला प्रश्न की ओर चलते हैं कि क्या क्या हम लोग के है अशोक एवं शुंग वंश के बारे में पढ़ना है। एक रिक्वेस्ट और आपसे मैं करना चाहता हूं कि जितने भी विद्यार्थी लोग आप इस वीडियो को देख रहे होंगे तो वीडियो को कम से कम दस लोगों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो आज का मेरा प्रश्न है अशोक के बारे में। अशोक का शासनकाल कब से कब तक रहा था? तो दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व से दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व तक बिहार में आपका जो है अशोक का शासनकाल रहा था। तो देखते हैं कि बिहार में इनका जो है क्या क्या योगदान रहा था, क्या क्या ये किए थे बिहार के लिए। तो मेरे साथियों हम स्टेप बाय स्टेप प्रश्न लिख रहे हैं यहाँ पर, जो कि गहराई के साथ लिख रहे हैं, जो अशोक के बारे में आप लोग जो है बिहार का स्पेशल जो है वीडियो हम लिख रहे हैं। तो पहला प्रश्न जो लिख रहे थे वो लिख रहे हैं अशोक के बारे में, जो कि देखना है दो सौ छिहत्तर जो है तिहत्तर ईसा पूर्व से लेकर तीन सौ दो सौ छत्तीस ईसा पूर्व तक जो है क्या कहते हैं अपना योगदान दिए थे बिहार में। तो क्या क्या दिए थे, तो बात करेंगे कि राजगद्दी प्राप्त करने के बाद क्या, जब अशोक ने राजगद्दी प्राप्त किए थे उसके बाद जो अशोक अपनी आंतरिक स्थिति सुदृढ़ करने में चार वर्ष लगे थे। क्या करना है, तो आपको आंतरिक जो है स्थिति को जो सुदृढ़ यानी सुधारने में चार वर्ष इनका लग गया था। इस कारण राज्यारोहण जो क्या क्या राज्यारोहण चार साल बाद दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। राज्यारोहण मतलब समझ सकते हैं कि आप जो गद्दी पर बैठे थे वो चार साल बाद बैठे थे, यानी कि दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में बैठे थे। और अशोक ने अपनी राज्याभिषेक के सतवें वर्ष यानी कि दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण कर दिया था और आंतरिक अशांति से निपटने के बाद दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में उनका क्या हुआ था, उसका जो है विविध अभिषेक हुआ था। और तेरहवें तो क्या हुआ, तेरहवें शिलालेख के अनुसार कलिंग युद्ध में एक एक लाख पचास हजार व्यक्ति बंदी बनाकर निर्वासित कर दिए थे। तो किन के अनुसार बोला जाता है, तो आपको देखिए यहाँ पर देखना है कि तेरहवें शिलालेख में लिखा गया है, अशोक के तेरहवें शिलालेख में लिखा गया है कि कलिंग युद्ध में एक लाख पचास हजार व्यक्ति को जो है बंदी बनाकर निर्वासित जो है निर्वासित कर दिए थे। क्या कहते हैं, किसने किए थे, तो अशोक ने किए थे। और एक लाख लोगों की हत्या कर दी गई थी। कितने गए थे, तो एक लाख लोगों की हत्या कर दी गई थी।
उसके बाद सम्राट अशोक ने भारी है नरसंहार को अपनी आंखों से देखा। इसके बाद इससे इससे द्रवित होकर अशोक ने शांति, सामाजिक प्रगति तथा धार्मिक प्रचार करना शुरू कर दिया था। अगला स्टेप दिया गया है कि कलिंग युद्ध ने अशोक के हृदय में महान परिवर्तन कर दिया था। जिस समय कलिंग का युद्ध हुआ था उसके बाद जो है अशोक के हृदय में महान परिवर्तन ला दिया था और उसका हृदय मानवता के प्रति दया और करुणा के करुणा से उल्लेख जो है उद्वेलित हो गया था और उसने युद्ध क्रिया जो है क्या युद्ध क्रियाओं को सदा के लिए बंद कर दिया था। कलिंग युद्ध के बाद जो है अगर पूछता एग्जाम में कि अशोक ने किस युद्ध के बाद अपना जो है हर एक जो है लड़ाई के योग जो है परित्याग कर दिया था, यानी त्याग कर दिया था, तो कलिंग युद्ध के बाद यह त्याग कर दिया था और क्या तो इसे सदा के लिए बंद कर दिए कि देने की प्रतिज्ञा कर ली थी। यहाँ से आध्यात्मिक और धर्म विजय की युग शुरू हो गया था। उसने बौद्ध धर्म को अपना धर्म स्वीकार कर लिया था। अगर एग्जाम में पूछता है कि गौतम अशोक ने कौन सा धर्म को अपनाए थे, तो अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना अपनाए थे। क्या कहते थे, कौन धर्म अपनाए थे, तो अशोक ने बौद्ध धर्म को अपनाए थे। अक्सर एग्जाम में भी पूछ देता है। चलिए दो नंबर देखते हैं कि अशोक एवं बौद्ध धर्म के समानता में कि इनके बारे में क्या क्या दिया गया है कि यह युद्ध के बाद अशोक ने व्यक्तिगत रूप में बौद्ध धर्म अपना अपना लिए थे और अशोक के शासनकाल में ही पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया था। और एग्जाम में पूछता है कि जो है बौद्ध धर्म की तृतीय संगीति किसके शासनकाल में हुआ था, तो अशोक के शासनकाल में हुआ था। और कहाँ हुआ था, तो पाटलिपुत्र में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता मोगालीपुत्र तिस्या ने की थी। अगर पूछता है ये भी कि तृतीय जो है बौद्ध संगीति का अध्यक्षता किसने किए थे, तो मोगालीपुत्र का पुत्र थे तिस्या ने किए थे। और इसी में जो क्या इसी में अभी धम्मपिटक की रचना हुई थी। और बौद्ध भिक्षु विभिन्न देशों क्या बौद्ध भिक्षु जो है विभिन्न देशों से भेजे गए, जिसमें अशोक के पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा को श्रीलंका भेजा गया था। अगर एग्जाम में भी पूछ देता है बार बार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी कि आपको पूछता है एग्जाम में कि अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र एवं पुत्री संघमित्रा को कहाँ भेजा था, तो कि आप भेजा था पर, किसके प्रचार के लिए भेजा था, तो महात्मा बुद्ध के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा गया था। फिर आगे दिया गया है कि अशोक ने बौद्ध धर्म को अपना लिया और साम्राज्यों के सभी साधनों को जनता के कल्याण हेतु लगा दिया था। उसके बाद देखें स्टेप में, अगला स्टेप में कि बौद्ध ने अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए निम्नलिखित साधन अपनाए थे। तो जो है अशोक जो है जब बौद्ध धर्म जो है प्रचार करने के लिए जो है शुरू कर दिया था, तो वो कौन कौन से जो है अपना निम्नलिखित साधन अपनाए थे, वो कौन सा कौन कौन सा जो है साधन अपनाए थे। तो पहला दिया गया है कि धर्म यात्रा का प्रारंभ किया था उसने और राजकीय पदाधिकारियों की नियुक्ति किए थे और धर्म महापात्रों की नियुक्ति किए थे। अगला दिव्य रूपों का प्रदर्शन किए थे और अगला है धर्म श्रवण एवं धर्मापदेश की व्यवस्था किए थे और लोकारिता के लोकारिता के कार्य किए थे।
उसके बाद किए थे धर्म लिपियों में खुदवाना और विदेशों में धर्म प्रचार को प्रचार को आदि को बढ़ावा देना के देने के लिए इन्होंने किए थे। और इसमें दिया है पहला में कि धौला ये क्या है, तो ये जो उड़ीसा में जो है कि जो कि पुरी जिला में पड़ता है। धौली कहाँ है, ये जो है उड़ीसी में जो है पड़ जो है उड़ीसी में उड़ीसा में पड़ता है, जो कि आपको पुरी जिला में पड़ता है, जो कि यहाँ भी अशोक ने बहुत सा बौद्ध संगीति किए थे। और आगे है कि जो है शहबाज गढ़ी, यह जो है पाकिस्तान के पेशावर में स्थित है। और आगे है मनसेहरा, यह हाजरा जिले में स्थित है। और आगे चार नंबर में कि कालपी, ये कहाँ पर है, तो यह है वर्तमान उत्तरांचल जो है देहरादून में स्थित है। और पाँच में जौगढ़, यह जो है उड़ीसा के जौगढ़ में स्थित है। और छठा दिया गया है सोपरा, यह महाराष्ट्र के थाने जिले में स्थित है। और सतवां है एरागुड़ी, यह आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले में स्थित है। कहाँ है, तो कर्नूल जिले में स्थित है। और आठवां में दिया गया है इसमें कि गिर जो है गिरनार, यह जो है कट जो है कठियाबाड़ में जूनागढ़ के पास जो अशोक के लघु शिलालेख चौदह है चौदह अभी शिलालेखों के मुख्य वर्ग में सम्मिलित किए नहीं किए नहीं किए गए थे, जिसे लघु शिलालेख कहता है। अगर पूछता है कि लघु शिलालेख किसे कहता है, तो चौदह जो है अभिलेखों में से जो है वर्गों में शामिल नहीं किए गए थे, उसी को हम लघु शिलालेख कहते हैं। तो जो है निम्नलिखित शिलालेख दिया गया है कि कौन कौन सा जो है कहाँ कहाँ किए गए थे, तो कौन कौन किए थे। यहाँ पर दिया गया पहला में कि रूपनाथ, ये जो कि मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है। यहाँ पर शिला जितना भी जो है शिलालेख है, इन्हें जो है शिलालेख है कहाँ कहाँ नहीं किया गया था, तो यहाँ पर नहीं किया गया था। और गुजरी, यह जो है मध्य प्रदेश के द, जो है दतुआ जिले में स्थित में है। और भनु, यह जो है राजस्थान के जयपुर जिले जो है जिले के विराटनगर, जिसको जिसे हम बैराट में से नाम से जाने जाते हैं। आगे दिया चार नंबर में कि मास्की, यह जो है रायचूर जिले में स्थित है। कहाँ है, तो रायचूर जिले में स्थित है। और पांचवा में है सहसराम, जो कि बिहार के शाह जो है शाहाबाद जिले में स्थित है, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछ जाता है। और आगे दिया गया है इसमें कि स्टेप में कि धर्म के बारे में कि धर्म को लोकप्रिय बनाने के लिए अशोक ने मानव जाति के कल्याण हेतु पशु पक्षियों की हत्या प्रतिबंध लगा दिया था। क्या कहता था, धर्म को लोकप्रिय अधिक लोकप्रिय बनाने के लिए अशोक ने जो क्या कहता था, तो उस समय अपने समय मानव जाति के जो है पशु पक्षियों को हत्या करने पर प्रतिबंध लगा दिया था। और राज्य तथा विदेशी राज्यों मानव तथा पशु के लिए अलग चिकित्सा की व्यवस्था कर दिए थे। और अशोक के महान पुण्य कार्य एवं स्वर्ण प्राप्ति की उपदेश बौद्ध ग्रंथ बौद्ध ग्रंथ यानी संयुक्त निकाय के दिए गए थे। तो अशोक ने उस समय बहुत ही अच्छा काम किए थे, जो कि बिहार से रिलेटेड थे और बहुत अच्छा काम किए थे कि उस समय जो है बौद्ध जो है पशु पक्षियों को मारने पर प्रतिबंध लगा दिया था और अलग जो है इसका व्यवस्था कर दिए थे। और अगला स्टेप है कि अशोक ने दूर दूर तक बौद्ध धर्म के प्रचार हेतु दूतों प्रचारकों को विदेशी में भेजे। अपने दूसरे तथा तेरहवें शिलालेख में उन देश, देशों का नाम लिखवाया गया था जहां दूत भेजे गए थे। अगर पूछता है कि कहाँ के यहाँ दूत भेजे गए थे, तो आपको अशोक ने तो आपको शिलालेख तेरहवें शिलालेख में ये दर्शाया गया है कि अशोक ने आपको देश से विदेश तक, देश से विदेशों में तक जो है गौतम बुद्ध के लिए प्रचार के लिए भेजे गए थे।
आगे स्टेप दिया गया है कि अभी तक अशोक के 40 अभिलेख प्राप्त हो चुके हैं। सर्वप्रथम सत्रह सौ सैंतीस ईसा पूर्व में जेम्स प्रिंसेप नामक विद्वान ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सफलता हासिल किए थे। अक्सर ये पूछ देता है, बहुत ज़्यादा भी आई है, पूछ देता है कि अशोक के अभिलेखों को किसने पढ़ा था, तो आपको जेम्स प्रिंसेप ने पढ़े थे। और कब पढ़े थे? तो सत्रह सौ सैंतीस ईसा पूर्व में अभी जो है पढ़े थे। कब पढ़े थे? सत्रह सौ सैंतीस पूर्व में जेम्स प्रिंसेप में नामक व्यक्ति विद्वान व्यक्ति ने अशोक के अभिलेखों को पढ़ने में सक्षम हो गए थे। और आगे दिया गया है कि रायपुरवा ये जो है बिहार राज्य के पंच है चंपारण जिले में स्थित थे। और आगे है प्रयाग, जो कि यहाँ पर जो है पहले कौशाम्बी स्थित था, जो कि बाद में मुगल सम्राट अकबर द्वारा इलाहाबाद के किले में रखवाया गया था। क्या था? तो प्रयाग जो पहले था उसके बाद कौशाम्बी में स्थित था, जो कि मुगल सम्राट अकबर जो थे उसे जो है इलाहाबाद के रूप में रखवा दिया गया था। आगे हम लोग पढ़ना है शुंग वंश के बारे में कि शुंग वंश में देखना है कि क्या पढ़ना है। तो शुंग वंश में कि पुष्यमित्र शुंग, जिसे हम मौर्य साम्राज्य के अंतिम क्या अंतिम शासक बृहदत्त की हत्या करके आप जो है एक सौ चौहत्तर यानी यहाँ पर देखना है सत्रह सौ आगे हो जाएगा आपको। उसके बाद जो है कि किसने क्या था, इसके बाद जो है बृहदत्त की हत्या करके उन्हें एक सौ चौहत्तर ईसा पूर्व में पुष्यमित्र ने मौर्य साम्राज्य के राज पर अधिकार कर लिया था, जिसे नए वंश की स्थापना की और उसे पूरे देश में शुंग जो है राजवंश के राजवंश के नाम से जाना जाता था। फिर से ध्यान देने वाली यहाँ पर बात यह है कि शुंग वंश के बारे में कि पुष्यमित्र शुंग साम्राज्य जो है मौर्य साम्राज्य के अंतिम क्या था, अंतिम शासक बृहदत्त की हत्या करके एक सौ चौहत्तर ईसा पूर्व में पुष्यमित्र ने जो है मौर्य साम्राज्य के राज पर अपना अधिकार कर लिया था, जिसे नए राजवंश की स्थापना की, उसे पूरे देश में शुंग राजवंश की स्थापना जो है नाम से जाने जाते थे। आगे स्टेप दिया गया है कि शुंग जो है सर जो है क्या थे, तो ब्राह्मण थे। शुंग वंश क्या था, तो ब्राह्मण थे, जो कि बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के जो है फलस्वरूप अशोक द्वारा यज्ञों पर रोक लगा दिए थे। जो कि अशोक जो है योग जो है अपना जो है योग योग जो है करवाए थे। उसके बाद जो है क्या कहते हैं, यह शुंग वंश ने अपना जो है जब अपना समय आया था, अशोक वंश जो है शुंग वंश के जब समय आया था उस समय, उसके बाद जो है अशोक वंश के जो अशोक जो है कि जितने भी शासन जो नियम कानून रखे थे अपने काल में, उसको जो है हटाने के जो है प्रतिबंध लगा दिया था। और देने के बाद उन्हें पुरोहित का कर्म त्याग कर सैनिक वृत्ति में अपना लिया था और पुष्यमित्र अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त को प्रधान सेनापति बना था, यानी कि अपना पुरोहित बन गया था। यानी कि क्या था, ब्राह्मण थे, पुरोहित जो है ब्राह्मण से हट कर वो जो है क्या कहते हैं, तो अपना जो है सैनिक वृत्ति में अपना अपना लिया था और पुष्यमित्र अंतिम मौर्य जो है मौर्य जो है शासक बृहदत्त के प्रधान सेनापति बना दिया था। उसके बाद देखना है आगे कि पुष्यमित्र शुंग के पश्चात इस वंश में नौ शासक और हुए, जिसके नाम थे अग्निमित्र, बसु ज्येष्ठ, वसुमित्र, भद्रक और तीन थे और आ, तीन और थे अज्ञात, शासक, भागवत और देवभूति। आगे दिया गया है कि शुंग राजाओं का काल वैदिक अथवा सब जो है ब्राह्मण धर्म का पुनर्जागरण काल माना जाता है। और दिया गया आगे स्टेप में कि मानव आकृतियों को अंकन में कुशलता दिखाई गई। यह चित्र में गरुड़, सूर्य तथा दूसरे में लक्ष्मी, श्री लक्ष्मी का अंकन अत्यंत जो है कालापूर्ण दिया गया था। फिर से यहाँ पर बात करते हैं कि मानव आकृतियों के अंकन में कुशलता दिखाई गई थी, जिसमें जो है एक चित्र जो है बनाया गया था, उस चित्र में गरुड़, सूर्य तथा दूसरे में श्री लक्ष्मी का अंकन जो है जो है अत्यंत कलापूर्ण दिया गया था। आगे दिया गया स्टेप में कि पुष्यमित्र शुंग ने ब्राह्मण धर्म का क्या ब्राह्मण धर्म का पुनरुत्थान किया और शुंग के सर्वोत्तम स्मारक स्तूप कहलाए गए थे। आगे दिया गया इसमें कि बौद्ध क्या के बारे में कि बौद्ध के क्या बोध गया के विशाल मंदिर के चारों ओर एक छोटी पाषाण वेदिका मिली थी, जिस इसका निर्माण श्री शुंग वंश में क्या शुंग काल में हुआ था। इसमें कमल, राजा, रानी, पुरुष, पशु, बोधि वृक्ष, छत्र, कल्प वृक्ष आदि प्रमुख थे। फिर से ध्यान देना है यहाँ पर स्टेप में देखना है दिया गया है कि बौद्ध जो है बोध गया के विशाल मंदिर की जो है चारों ओर एक छोटी पाषाण वेदिका मिली थी, जिसका निर्माण भी शुंग काल में हुआ था। इसमें कमल, राजा, रानी, पुरुष, पशु, बोधि वृक्ष, छत्र, कल्प वृक्ष आदि प्रमुख थे। और आगे देखिया गया है कि स्वर्ण मुद्रा, निष्क दिनार, सुवर्ण मातृका आदि मातृका कहा जाता था। तांबे के तांबे के सिक्के का जो है क्या तांबे के सिक्के जो है कसारपन कराते थे और चांदी के सिक्के के लिए पुराण अथवा धारण शब्द आया था। चांदी के सिक्के क्या करते थे? कसारपन कराते थे और चांदी के लिए आपके लिए पुराने अथवा धारण शब्द कराते थे। आगे दिया स्टेप में कि शुंग काल में समाज में बाल विवाह का प्रचलन हो गया था तथा कन्याओं की विवाह आठ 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 वर्ष से लेकर बारह वर्ष की आयु में होना शुरू कर दिया था। तो किस काल में हुआ था? अक्सर हमें पूछ देता है कि किस काल में आपको आठ वर्ष से लेकर बारह वर्ष की कन्याओं का विवाह करना शुरू कर दिया था। तो शुंग काल जो है शुंग काल में करना शुरू कर दिया था। और आगे है कि शुंग जो है राजाओं का काल था। वैदिक काल की अपेक्षा एक बड़े वर्ग के लोगों को मस्तिष्क परंपरा, संस्कृति एवं विचारधाराओं को प्रतिबिंबित कर जो है कर सकने में अधिक समर्थ था। इसीलिए फिर से यहाँ पर ध्यान देना है कि शुंग राजाओं का वैदिक काल की अपेक्षा एक बड़े वर्ग लोगों को मस्तिष्क परंपरा, संस्कृति एवं विचारधाराओं को प्रतिबिंबित कर सकने में अधिक समर्थ थे। तो हमें उम्मीद होगा कि वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। तो अगर मेरे प्रति अगर आप बिहार जो है सड़सठवां BPSC की तैयारी कर रहे हैं या बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं या बिहार पुलिस से लेकर या बिहार अग्निशामक की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए अति महत्वपूर्ण वीडियो है। तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, मेरे लिए मात्र जो है दो सेकंड टाइम निकालिए और आपको जहां पर मिलता है वहां पर जो है दस लोगों के साथ जो है वीडियो जो है वीडियो को शेयर करना न भूलिएगा। तो चलते हैं हम अगले वीडियो जो है वीडियो मिलेंगे, तब तक जय हिंद, जय भारत।